ठोस वस्तुओं का आयतन। एक कांच का ग्लास लें और उसे ऊपर तक पानी से भर दें। अब उसमें दो नींबू के टुकड़े डालें। आपने क्या देखा? ग्लास से कुछ पानी बाहर आ जाएगा। इससे यह पता चलता है कि नींबू ने ग्लास के अंदर कुछ जगह घेरी। इसी तरह सभी ठोस वस्तुएँ जगह घेरती हैं। यही वस्तु का आयतन होता है। यदि वस्तुएँ खोखली हों और उनमें यदि किसी तरल पदार्थ जैसे हवा, पानी को भरा जाए तो वह वस्तु का आकार ले लेते हैं। इस स्थिति में उस पदार्थ का आयतन वस्तु की धारिता या वस्तु की क्षमता कहलाती है। घनाभ का आयतन। क्या किसी कमरे के अंदर रखी हुई अलमारी की तुलना में कमरे का आयतन अधिक है? या फिर आपके पेंसिल बॉक्स का आयतन व इसके अंदर रखे पेंसिल और मिटाने वाले रबर के आयतन में से कौन अधिक है? क्या आप इसमें से किसी भी वस्तु का आयतन माप सकते हैं? हम किसी क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए वर्ग इकाई का उपयोग करते हैं। यहाँ हम ठोस का आयतन ज्ञात करने के लिए घन इकाई का उपयोग करेंगे, क्योंकि घन सबसे अधिक सुविधाजनक ठोस आकार है। क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए हम क्षेत्र को वर्ग इकाइयों में विभाजित करते हैं। इसी प्रकार किसी ठोस का आयतन ज्ञात करने के लिए हमें उस ठोस को घन इकाइयों में विभाजित करने की आवश्यकता होती है। एक घन सेंटीमीटर बराबर एक सेंटीमीटर गुणित एक सेंटीमीटर गुणित एक सेंटीमीटर बराबर एक सेंटीमीटर क्यूब। एक घन मीटर बराबर एक मीटर गुणित एक मीटर गुणित एक मीटर बराबर एक मीटर क्यूब। घनाभ का आयतन बराबर आयताकार आधार फलक द्वारा घिरा क्षेत्र गुणित घनाभ की ऊंचाई बराबर ए गुणित एच बराबर एल गुणित बी गुणित एच घन इकाई। यहाँ ए आधार फलक का क्षेत्रफल और एच घनाभ की ऊंचाई है। घन का आयतन। हम जानते हैं कि घन एक विशेष प्रकार का घनाभ होता है, जिसमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई के मान बराबर होते हैं, अर्थात L बराबर B बराबर H बराबर A माना।
घन का आयतन बराबर भुजा गुणित भुजा गुणित भुजा बराबर ए गुणित ए गुणित ए बराबर ए क्यूब घन इकाई, जहाँ ए घन की भुजा है। ठोस वस्तु का आयतन ज्ञात करने के लिए घन इकाई का उपयोग सबसे अधिक सुविधाजनक है। आयतन में घन इकाई का अर्थ उसमें सम्मिलित इकाई लंबाई के घनों की संख्या से है।